Hello everyone, this is Ashish here और मैं आप लोगों को पढ़ाता हूँ physics. तो अभी आप लोग पढ़ रहे हैं N S E J S series में मेरे साथ physics, और मैं अभी तक आप लोगों को जितना भी कराया हूँ उतना आप लोगों के लिए यूज़फुल है physics के लिए, यानी कि physics को आगे बढ़ने के लिए आप लोगों को जितना अभी तक प्रोवाइड किया गया है वो सारा मटेरियल आप लोगों को अपने पास एज अ टूल रखना है, उसको हम यूज़ करेंगे। आज एक नया टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वेक्टर में। ऑलमोस्ट वेक्टर आज मैं कराऊंगा, इसके बाद एक लेक्चर और रहेगा। Then cross product मैं अभी नहीं कराऊंगा, और जब क्रॉस प्रोडक्ट की नीड होगी तब मैं आप लोगों को क्रॉस प्रोडक्ट कराऊंगा। अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी हम लोग after one more lecture kinematic start करेंगे। तो then kinematic में <clears throat> बहुत यूज़ आने वाला है वेक्टर का, तो मैं जितने भी टॉपिक आप लोगों के लिए आगे लेकर आऊँगा या फिर जितने भी चैप्टर आप लोगों के साथ होंगे, तो अभी तक जितना आप लोग physics में पढ़े हो इन सब का यूज़ वहाँ पर होगा। तो आप लोगों ने जितना पढ़ा है उसको आप लोग रिवाइज कर लीजिए। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस मैं आप लोगों को सेशंस में प्रैक्टिस कराते रहूँगा। Then <clears throat> मैं कुछ ई एल पी आप लोगों को प्रोवाइड करूँगा यहाँ तक, उन सारी ई एल पी को आपको फॉलो करना है, सारे क्वेश्चंस को तरीके से सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ कि आप मेरे साथ सारे स्टूडेंट्स जुड़ चुके हैं, एक बार ये चेक कर लेते हैं। और भाई जितने भी स्टूडेंट्स जुड़ चुके हैं <clears throat> आप लोग एक बार अपने फ्रेंड सर्कल में आज के सेशन को शेयर कर दीजिए, जिससे कि बाकी स्टूडेंट भी कनेक्ट कर पाएंगे, ठीक है। एंड uh, मैं आज आप लोगों को नए टॉपिक, यानी नया टॉपिक जो है वो चलेगा हमारा <clears throat> dot product. लेकिन डॉट प्रोडक्ट से पहले इसमें जितना मैंने आप लोगों को कराया था, इसमें एक क्वेश्चन और है जो मुझे लगता है कि आपको कराना चाहिए, तो वो क्वेश्चन भी मैं आप लोगों के लिए कराऊंगा। इस क्वेश्चन में आ, <clears throat> हम लोगों ने एंगल फाइंड शायद नहीं किया था, और एंगल फाइंड हम लोग यहाँ पर करेंगे, ठीक है। इस क्वेश्चन को ऑलमोस्ट मैंने जितना पॉइंट आपको करा दिया, इसको क्वेश्चन को थोड़ा सा और आगे बढ़ाऊंगा मैं, ठीक है।
देखिए अभी हम लोग ने देखा था कि एक क्वेश्चन दे रखा था और इस क्वेश्चन के जरिए हम लोगों ने एक डायग्राम बनाया और फिर ये डायग्राम को हमने स्किप किया, इसको हमने फिर दूसरे मेथड से सॉल्व किया था। सेकेंड मेथड हम लोगों ने देखा, हाँ सेकेंड मेथड हम लोगों ने देखा कि आप कुछ भी मत कीजिए, जितने भी आप लोगों के वेक्टर दे रखे हैं उनको ओरिजिन पर टेल से टेल से ज्वाइन कर दीजिए, सारे के सारे vectors को ओरिजिन पॉइंट पर टेल से कनेक्ट कर दीजिए। फिर S one, S two, S three को कंपोनेंट्स में तोड़ लीजिए। फिर हमने एस वन को कंपोनेंट्स में तोड़ा, एस टू को हमने कंपोनेंट्स में तोड़ लिया एंड एस थ्री को भी हमने कंपोनेंट्स में तोड़ा और इन सभी को हम लोगों ने देखा कि एक ओवरऑल जब हमें डिस्प्लेसमेंट कैलकुलेट करना है तो डिस्प्लेसमेंट कैलकुलेट करने के लिए S one, S two, S three इन तीनों को एक वेक्टर फॉर्म में हमने ऐड किया तो हम लोगों को मिला माइनस का thirty three i cap plus का फोर्टीन जे कैप, क्या फोर्टीन जे कैप। अब ये वाला जो पॉइंट दे रखा है इसको, इसी को मैं आपके सामने नेक्स्ट पॉइंट पर लेके जाऊंगा। डिस्प्लेसमेंट ऑफ the person हम लोग निकाल चुके हैं, डिस्प्लेसमेंट आ चुका है। इसी में आप लोगों से कह दे कि भाई इसके लिए एक डायग्राम बनाइए या फिर आप लोगों से कहे कि इसका एंगल बनाइए, बताइए जो फाइनल डिस्प्लेसमेंट है इसका एंगल बताइए। ठीक है, तो एंगल कैसे बताओगे वो चीज आपको समझनी है। चलिए अब देखो, मानकर चलिए हमारे पास जैसे सो सॉरी जैसे हम लोग कार्टेशियन प्लेन को कंसीडर कर रहे थे आपको वैसे ही कंसीडर करना है। S west east, this is the north. ठीक है, अब इसमें एक पॉइंट को हम लोग ऐड करेंगे, what this. अब ऐसा क्यों किया वो थोड़ा समझने की जरूरत है। मैं ओवरऑल जो डिस्प्लेसमेंट आया thirty three i cap fourteen j cap, displacement जो आया है माइनस का thirty three i cap fourteen j cap.
देखो इससे एक पॉइंट हम लोगों को मिला, वो पॉइंट क्या था कि एस डिस्प्लेसमेंट है और इसमें thirty three i cap, thirty three i cap, fourteen j cap. तो x का जो मैग्नीट्यूड है वो है नेगेटिव में और y का जो मैग्नीट्यूड है वो है पॉजिटिव में। तो हम लोगों को क्या मिला कि ये कहां पर होगा, x negative y positive. तो हम लोगों को मिला कि x जो है वो आ, सेक, सेकंड में नेगेटिव होता है और y जो है वो पॉजिटिव होता है। सारे बच्चे इस पॉइंट को समझते हैं। तो जो भी हमारे पास में डिस्प्लेसमेंट होगा वो डिस्प्लेसमेंट कुछ इस तरीके से होगा। अब देखो इसको थोड़ा समझने की जरूरत है कि मान, अब यहां पर ये मानकर चलिए कि ये अल्फा बना रहा है। अब देखो x में कितना चला, x में हम लोग मानकर चलते हैं x पर कितना मूव किया तैंतीस मैग्नीट्यूड और y पर कितना किया चौदह मैग्नीट्यूड, कितना चौदह मैग्नीट्यूड, कितना चौदह मैग्नीट्यूड। तो ये जो वेक्टर आप लोग देख रहे हैं डिस्प्लेसमेंट वेक्टर, अभी तक आप समझ गए ना, y पर चौदह, y पर चौदह, x पर तैंतीस। अब जो ये वेक्टर है, जो डिस्प्लेसमेंट है, क्या है जो डिस्प्लेसमेंट है, अब जो डिस्प्लेसमेंट आप लोग देख पा रहे हो तो this is the alpha, क्या this is the alpha angle बना रहा है किसके साथ में, या तो आप लोग वेस्ट डायरेक्शन बोल लीजिए, जो भी आप लोग बोलना चाहते हो। अब according to this if you find the alpha, तो आप क्या यूज करोगे यहां पर टेन अल्फा, टेन अल्फा लगाओगे तो आपने एक चीज बेसिक मैथमेटिक्स में सीखी थी कि जब आप लोग इस एंगल को फाइंड करना चाहते हो, टेन हम लोग क्यों यूज करते हैं, टेन हम इस एंगल के लिए बात करें तो हमारे पास इस एंगल के साथ देखो ये नाइंटी, अब ये नाइंटी राइट ट्रायंगल बना, इस अल्फा के सामने वाला परपेंडिकुलर, ये क्या हो गया बेस हो गया। अब बेस और परपेंडिकुलर दोनों हमारे पास में है, तो क्या ये टेन से हम लोग इसको कैलकुलेट कर सकते हैं? हाँ सर, टेन से कैलकुलेट हम कर सकते हैं इसको। तो टेन में हमें क्या करना है, सिंपल आप लोग जानते हो टेन में क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है। तो परपेंडिकुलर क्या है, बेस क्या है, आप सारे बच्चे जानते हो, नहीं जानते क्या, तो फोर्टीन बाई थर्टी थ्री, तो अल्फा इक्वल्स टू हमारे सामने निकल के आया कितना, टेन इनवर्स, क्योंकि हम ये वैल्यू नहीं जानते कि टेन में ये वैल्यू कितने की होती है, तो इसलिए हम लोग कुछ इस तरीके से इसको लिखकर छोड़ देंगे। यदि इस, आप बोलो सर कैलकुलेट किया जा सकता है, इसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं, बट कैलकुलेट तो हम कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, बट कैलकुलेटर से, इसलिए आपको उतना नहीं देखना है, केवल जो चीज दी जा रही है उसको टर्म, उसी टर्म्स में देखना है। चलिए, अल्फा यहां पर आप लोग देख रहे हो तो ये अल्फा क्या है? अल्फा एक एंगल है जो नॉर्थ ऑफ वेस्ट है। क्या है? नॉर्थ ऑफ वेस्ट, यानी north from west. Alpha is north of west, समझ गए ना? नॉर्थ से सॉरी वेस्ट से नॉर्थ की साइड, समझ गए? यस और नो? तो इतना पॉइंट आप लोगों को याद रखना है। चलिए, I hope आप लोगों को इसमें कोई भी <clears throat> problem नहीं होनी चाहिए। <clears throat> एक क्वेश्चन और है और इस क्वेश्चन को मैं आप लोगों को कराऊंगा, या फिर सबसे पहले हम एक क्वेश्चन जो है जो मेरे को लगता है कि वो कराना कॉन्सेप्ट के लिए जरूरी है, उस क्वेश्चन को और मैं कराऊंगा, उसके बाद स्केलर प्रोडक्ट हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। An insect start from one comma one comma one, ठीक है, and travel with and travel with velocity of velocity of v one two i plus j cap minus k cap for five second, then travel then travel with the velocity with the velocity of v two three i four j cap three i four j cap for next three second, for three second. अब आपको फाइंड करना है displacement of particle. First of all displacement of particle. अगला क्या है? Final position, final position vector of the particle, position vector of the particle. अब ये क्वेश्चन आप लोगों को फाइंड करना है। फटाफट से क्वेश्चन एक बार रीड करेंगे, उसके कॉन्सेप्ट तक रीच करेंगे, then move करेंगे हमारे फाइनल आंसर तक। ओके, चलिए अब आपको देखना है कोई पॉइंट दे रखा है वन कॉमा वन, ठीक है। अब इसमें आप we one या फिर इसको वी आई ऐसे एक काम कर सकते हैं हम लोग इसको, है ना, हम लोग we one we to इस तरीके से हम लोगों ने किया। भाई किसी का आंसर नहीं आया अभी तक, तो आप लोग जो पढ़ रहे हो I think so उसमें मुझे नहीं लगता कि फिर बहुत ज्यादा इफेक्शन आप लोगों का मिल रहा है हमने, ठीक है। चलिए तो एक काम करते हैं, सबसे पहले पॉइंट दे रखा है, इसमें हम लोग इसकी क्या करेंगे, हम एक काम करते हैं, इसका एक तो आर आई निकाल लेते हैं। क्या निकाल लेते हैं? आर आई निकाल लेते हैं, इनिशियल पोजीशन are आई निकाल लेते हैं। तो I cap J cap plus K cap, I cap J cap and K cap. अब इसमें आप लोग सबसे पहले डिस्प्लेसमेंट निकालोगे तो कैसे निकलेगी, देखो we one दे रखा है कितना, two i j minus का के कैप। यानी कि डिस्प्लेसमेंट अगर हम कैलकुलेट करना चाहें इसकी, तो अब देखो यहां पर वन मोर एक और चीज दे रखी है, इस वेलोसिटी से कितने टाइम तक मूव करता है, फाइव सेकेंड्स तक करता है। कितने तक करता है, फाइव सेकेंड्स तक करता है। टी वन बोल दीजिए इसको, तो इसमें बोलोगे V one multiplied by T one, ठीक है। चलिए अब इसके बाद डिस्प्लेसमेंट, आपने फर्स्ट वाला डिस्प्लेसमेंट निकाल लीजिए, एस वन वेक्टर जो है वो निकल के आएगा। जो जो we one है टू आई प्लस का जे माइनस का के कैप, अब फाइव सेकेंड तक मूव करता है। सिंपल आप लोगों ने इसमें मल्टीप्लाई कर देना, तो ये क्या आएगा, एस वन जो है वो निकल कर आएगा ten i cap five j cap five k cap. Okay, हमारे पास ये एस वन आया। इसी तरीके से हम लोग क्या एस टू भी कैलकुलेट करेंगे। अब जो we to है, we to के लिए हमने देखना है क्या है we to velocity. हमने देखा three i plus four j, three i four j, और इसमें टी टू दे रखा है थ्री सेकेंड, कितना, थ्री सेकेंड्स का। एस टू अगर हम कैलकुलेट करें तो V two multiplied by T two, then three i four j, इसमें मल्टीप्लाइड किया किससे, थ्री के साथ, और एस टू वेक्टर आया मेरे पास कितना, nine i four j cap. यहां तक सभी को समझ में आया क्या? अभी हम लोग इसको तोड़, सॉरी फोर नहीं, ठीक है, इतना समझ में आया सभी को। अब डिस्प्लेसमेंट अगर निकालना चाहें तो S one S one plus S two को ऐड कर सकते। एस एस निकालना है, एस वन कितना था वो हमें देखने की जरूरत है, ten five minus five, this is the nine i हम यहां देखेंगे this is the nineteen i, this is the twelve and twelve seventeen j minus का फाइव के क्या। इतना समझ में आया क्या? इतना पॉइंट सभी को समझ में आया क्या? ठीक है, चलो I hope आप लोगों को ये पॉइंट समझ में आया होगा। नेक्स्ट पॉइंट पर जहां हम लोग मूव करने वाले हैं, किसी का आंसर था क्या सही? नेक्स्ट पॉइंट हम लोग इसमें क्या करेंगे, जो बी, अब ये अभी तक हमने क्या निकाला ए। अब देखो आर आई कितना था, I cap j cap k cap, ठीक है। आपसे आर एफ कैलकुलेट करवा रहा है, तो आप इसमें displacement plus R of I क्या करोगे, ऐड करोगे। Then R of F calculate करने के लिए एस कितना है हमारे पास, nineteen i seventeen j minus का फाइव के के। आर आई कितना है हमारे पास, I cap j cap k cap, ठीक है। Then R F कितना मिला, this is twenty i, it is eighteen j minus का four k cap. It is the final position vector of the particle या इंसेक्ट, जो भी आप लोग ने लिखा, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक की साइड मूव करते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं स्केलर प्रोडक्ट। इसको एक और नाम से जानते हो, डॉट प्रोडक्ट। क्या जानते हो? डॉट प्रोडक्ट के नाम से जानते हो, या तो स्केलर प्रोडक्ट या फिर आप लोग जानते हो इसको डॉट प्रोडक्ट्स के नाम से।
अब डॉट प्रोडक्ट का मीनिंग क्या है कि जब हम लोग दो वेक्टर को मल्टीप्लाई करते हैं और दो वेक्टर को मल्टीप्लाई करने के बाद हमारे पास जो फिजिकल क्वांटिटी आएगी वो स्केलर आए, तो उस केस में हम लोग क्या है उसको कहते हैं स्केलर प्रोडक्ट और उसी को हम लोग कहते हैं डॉट प्रोडक्ट। अब एक्चुअल में डॉट प्रोडक्ट क्या होता है वो बहुत सिंपल टर्म्स में आपको याद रखना है। मानकर चलिए कोई ए वेक्टर है, एक कोई बी वेक्टर है और इनका आपको क्या करना है, डॉट प्रोडक्ट करना है। प्रोडक्ट तो है लेकिन वेक्टर वेक्टर का प्रोडक्ट कर रहे हैं, लेकिन इस जगह पर हम लोग एक टर्म यूज कर रहे हैं डॉट, है ना। जो हमने डॉट यहां पर लगाया है this is the dot product. Okay, चलिए इसको हम लोग जब डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो आप या तो इसको सिंपली लिख सकते हो दिस, या फिर इसको लिखा जा सकता है ए बी कॉस थीटा। क्या लिखा जा सकता है? A B cos theta. अब थीटा क्या है वो पॉइंट हमें पता होना चाहिए। थीटा क्या है? Angle between A and B, इसके बीच का एंगल। ओके, चलिए <clears throat> angle between A and B. अब देखो इसका मीनिंग क्या होता है वो थोड़ा समझने की जरूरत है, इसको और थोड़ा हम लोग विजुअलाइज करेंगे अब कि मानकर चलिए हमारे पास कोई एक वेक्टर है और इस वेक्टर को मैं मानकर चलिए मैं कहता हूं कि this is the A vector, कोई ए वेक्टर, ये हमारे पास क्या है, this is the B vector. क्या है? This is the B vector. अब ये इन दोनों वेक्टर के बीच का जो एंगल है that is theta, that is theta. अब हम लोग इस पॉइंट में एक और पॉइंट ऐड करते हैं, ये वाला। तो अब बताओ इस बी वेक्टर को अगर थीटा के बेसिस पर then इसको मैं क्या बोल सकता हूं, अगर अलोंग the A vector अगर मैं लेना चाहूं, अलोंग the B vector को मैं ए के अलोंग लिखना चाहूं, तो आप सारे बच्चे जानते हो सर हम इसको लिख सकते हैं बी कॉस थीटा। क्या लिख सकते हैं? बी कॉस थीटा लिख सकते हैं। क्या इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं बेटा, इसको हम लोग यहां तक बी कॉस थीटा लिख सकते हैं। थोड़ा और एडजस्ट कर लेते हैं इसको।
This is the B cos theta. इसको हम लोग क्या बोलेंगे, B cos theta. कैसे बोलेंगे वो चीज आपको मुझे समझाने की अब जरूरत नहीं है, क्योंकि आप लोग कंपोनेंट्स करना सीख चुके हो। अगर अलोंग the A axis में लेना चाहता हूं, क्या लेना चाहता हूं, अलोंग the A axis ले, मतलब ए वेक्टर के अलोंग लेना चाहता हूं। अब इसको इसी के अगर फॉर्म में देखा जाए तो A dot A dot B, तो इसको आप कैसे लिखोगे? अभी तक आपने देखा, अभी तक आपने क्या देखा, आ, इसको आप लिखोगे ए और it is B cos theta. क्या लिखा, दिस. इसका मीनिंग क्या होता है, ए बी कॉस थीटा को क्या कहोगे, component component of vector of B, B vector along A, along A, along the A. शायद आप लोगों को ये चीज समझ में आई हो। अगर ये पॉइंट समझ में आ गया तो इसके बाद हम लोग इसका वाइस वर्सा भी सीख सकते हैं। मानकर चलिए हमारे पास ए डॉट बी करना है, तो क्या मैं इसको इस हिसाब से अरेंज कर सकता हूं, क्या इसके अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर सकता हूं क्या? हाँ सर कर सकते हैं, इसमें भी कोई बड़ी बात नहीं है। इसको बी लिखा रहने दीजिए। अब यहां पर क्या लिखिए, कंपोनेंट ऑफ, कंपोनेंट ऑफ, अब किसका कंपोनेंट लिया है, इसको हम लोग क्या पढ़ेंगे, ये वाले को, ए कॉस थीटा को, component of A along the B, B के अलोंग। अब देखो इसी चीज को हम लोग बी के अलोंग करना चाहें तो इस तरीके से लिखा जा सकता है। यहां तक मुझे नहीं लगता आप लोगों को कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए। बस जब भी आपको दो वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट करना है तो याद रखना ए बी कॉस थीटा। अब ए बी कॉस थीटा में थीटा जो होता है वो दोनों वेक्टर के बीच का एंगल होता है। उसके बाद हम लोग ए बी कॉस थीटा लिख रहे हैं तो उसमें ए को अलग किए और बी कॉस थीटा को हम component of B component of B along the A बोल सकते हैं। सेम एज it is, अगर हम लोग इसको ये बोल सकते हैं तो ए को भी तो आगे लिया, सॉरी बी को आगे लाया जा सकता है, ए को इसके कॉस थीटा के साथ सेट किया जा सकता है। तो component of A along B, इसको भी ऐसे भी बोल सकते हैं, किसी भी तरीके से आपको बोला जा सकता है, इससे कंफ्यूज होने की जरूरत आप लोगों को नहीं है।
अब इसके साथ एक पॉइंट और आपको याद रखना है, वो पॉइंट है कि मानकर चलिए ए है और ए के साथ साथ आपको बोला गया component of B along A, component of B along A। इसको एक और पॉइंट से आप जान सकते हो, projection projection of B, projection of B on A, projection of B, projection of B along A, यानी कि ऑन ए, अलोंग के मतलब अलोंग के साथ उस पर लगा दिया ए। अब देखो कंपोनेंट को हमने रिमूव किया, इसकी जगह पर बोला प्रोजेक्शन ऑफ बी, बी का प्रोजेक्शन ऑन ए, ए पर कितना है। समझ गए? यस और नो? I hope आप लोगों को ये पॉइंट समझ में आया हो। किसी को समझ में नहीं आया हो तो आप लोग पूछ सकते हो। चलिए इसके बाद हम लोग इसके केसेस को स्टडी करते हैं। Case number one, case number one, मानकर चलिए this is the theta, मानकर चलिए this is the A vector, this is the B vector. यहां पर आपको कौन सा एंगल मिल रहा है बेटा? Acute angle. क्या होता है? Acute angle. यानी कि एक और पॉइंट हम लोग देख सकते हैं, थीटा नाइंटी से छोटा, कितना? नाइंटी से छोटा। अगर थीटा नाइंटी से छोटा है तो ऑलवेज आपको जो ए डॉट बी की जो वैल्यू मिलेगी ऑलवेज जीरो से बड़ी होगी। क्या होगी? Always greater than zero, always greater than zero. इसका मीनिंग ये है ऑलवेज आपको ए और बी का जो डॉट प्रोडक्ट करोगे वो जीरो से ज्यादा आएगा पॉजिटिव में। समझ गए? जीरो से ज्यादा का मतलब ही यही है, पॉजिटिव वैल्यू आपकी रिसीव हो। समझ गए या नहीं समझ गए? ऐसा क्यों होता है? क्योंकि आप जानते हो कॉस थीटा की वैल्यू, कॉस थीटा की वैल्यू because positive होती है, क्या होगी? कॉस थीटा की वैल्यू पॉजिटिव होगी कब तक? जब तक वो नाइंटी तक, एक नाइंटी पर जीरो होती है, नाइन जीरो से लेकर नाइंटी से पहले पहले तक, नाइंटी पर जीरो, नाइंटी से लेस देन में क्या होगी? पॉजिटिव की वैल्यू होती है। जैसे ही नाइंटी को क्रॉस करता है तो कॉस की वैल्यू नेगेटिव हो जाती है, है ना?
Cos theta की वैल्यू इसमें क्या होती है? पॉजिटिव होती है। ये पॉइंट समझ में आना चाहिए आप, ठीक है भाई। इसके बाद केस नंबर सेकंड हम लोग देखते हैं। क्या देखते हैं? केस नंबर सेकंड, मानकर चलिए कोई ए वेक्टर है, this is the B vector, और यहां पर आप लोग क्या देख पा रहे हो? थीटा देख पा रहे हो। क्या देख पा रहे हो? थीटा। एंगल कौन सा है? ऑब्ट्यूज एंगल है। एंगल कैसा है? ऑब्ट्यूज एंगल, ठीक है। यानी कि थीटा ग्रेटर देन नाइंटी है, ग्रेटर देन नाइंटी है। अब जब थीटा ग्रेटर देन नाइंटी होता है तो कॉस थीटा की वैल्यू इस केस में ऑलवेज नेगेटिव आएगी। क्या आएगी? नेगेटिव आएगी, याद रखेंगे। किस में? ऑब्ट्यूज एंगल में, ठीक है। अब जब ये आएगा तो इसमें आप लोग सिंपली क्या कह सकते हो कि जो हमें ए डॉट बी मिलेगा, A dot B less than zero होगा। क्या होगा? लेस देन जीरो होगा। दोनों केस को लिखिए। अगला थर्ड केस हम लोग स्टडी करेंगे फिर इसमें। Have you noted down? चलिए केस नंबर थ्री, मानकर चलिए कोई ए वेक्टर है और बी वेक्टर, यहां पर एंगल जो है इक्वल टू नाइंटी है और इक्वल टू नाइंटी में कॉस थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी बेटा? जीरो हो जाएगी। यहां पर कॉस थीटा की वैल्यू क्या होगी? जीरो होगी, क्योंकि कॉस नाइंटी इक्वल टू क्या होता है, आप यहां बोल सकते हो सिंपली एक ही पॉइंट लिख सकते हो, जीरो होगा। और जब ये जीरो होगा तो A dot B always zero, क्या होगा? Always zero. चलिए this is the third case, आपको याद रखना, कॉस थीटा की वैल्यू जीरो। अब इसके बेसिस पर मैं आपको एक क्वेश्चन देता हूं और वो क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है।
और सभी से चाहूंगा कि बच्चे लोग आप आंसर कीजिएगा। This is the A vector, it is five meter, and this is the B vector, this is the four meter. ठीक है, आपने यहां पर A dot B find करना। सारे बच्चे एक बार आंसर करिए। भाई जो भी बच्चे मेरे साथ इस समय लाइव हैं, लाइक जरूर करिए सेशन ना। अर्णव का आ रहा है सिक्सटीन, बहुत बढ़िया यार, शानदार, चकाचक। हम्म भैया माइनस सिक्सटीन आएगा, ठीक है, चलो क्यों आएगा वो देख लो। अब देखो आपने क्या किया, जानबूझ कर दिया ये मैंने पॉइंट ए डॉट बी, क्या जानते हो, A B cos theta. Sir A five दे रखा है, बी जो है वो फोर दे रखा है, और कॉस जो दे रखा है वो दे रखा है थर्टी सेवन, और थर्टी सेवन लिखते ही आपका आंसर गलत। क्यों? उसका एक रीजन है। थर्टी सेवन लिखते ही आपका आंसर गलत क्यों बेटा? देख पा रहे हो ये क्या थर्टी सेवन दोनों vector tail to tail add जुड़े हुए हैं। जब टेल टू टेल नहीं जुड़े तो आप थर्टी सेवन एंगल कैसे ले सकते हो? यानी एंगल कितना होगा? एंगल होगा one eighty, one eighty minus thirty seven.
कितना, one eighty minus thirty seven, then five multiplied by four multiplied by, अब देखो इसको आपने कन्वर्ट करना होगा तो आप देखोगे सेकंड क्वाड्रेंट आ गया, सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस की वैल्यू माइनस होती है, कॉस की वैल्यू माइनस होती है और यहां पर लिखोगे this is the thirty seven, क्योंकि कॉस से कॉस चेंज नहीं हुआ क्योंकि वन एट्टी ले रखा है। अब यहां हमने देखा माइ, अब देखो this is five multiplied by four, cos thirty seven, cos thirty seven की वैल्यू क्या होगी, फोर बाई फाइव, क्या होगी, फोर बाई फाइव, माइनस लगा हुआ है। अब आप आराम से कह सकते हो this is the, समझे क्या, किसी को पॉइंट समझ में आया क्या? इससे आप लोगों का प्रीवियस टॉपिक स्टार्टिंग का पॉइंट भी समझ में आ गया कि अभी आप लोग यही पॉइंट नहीं समझ पा रहे हो कि एंगल हमें कौन सा वाला लेना है और एंगल कब हम लोग कंसीडर करते हैं। ठीक है भाई, चलो कोई बात नहीं, it is okay, आज हो गया, लेकिन आज के बाद ये गलती अब आपसे रिपीट नहीं होनी चाहिए। अगले पॉइंट की साइड मूव करते हैं। अब मूव देखते हैं हम लोग <clears throat> properties, किसमें हम लोग जाते हैं, प्रॉपर्टीज। तो प्रॉपर्टीज में सबसे पहला पॉइंट, सबसे पहला पॉइंट कि ए डॉट बी करूं या फिर बी डॉट ए करूं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है ना, क्या इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इस प्रॉपर्टी को आप लोग एक नाम से जानते हो, व्हाट, इसको कहते हैं it it's it obeys commutative law. इस लॉ को फॉलो करता है, कॉम्यूटेटिव लॉ को फॉलो करता है। चाहे ए डॉट बी करूं चाहे बी डॉट ए करूं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। Second point, A vector dot B plus C, B plus C, इसका मीनिंग क्या है, A dot B plus A dot C.
अब इसको हम लोग क्या बोलते हैं, it obey distributive, it obey distributive law. क्या? It obey distributive law. तो ये दोनों पॉइंट आपको क्लियर होने चाहिए, चाहे मैं ए डॉट बी करूं चाहे बी डॉट ए करूं, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब A dot B plus C अगर मैं करता हूं तो A dot B plus A dot C होगा, और इसको हम लोग क्या कहते हैं, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, यानी डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को फॉलो करता है। समझ में आया क्या? सभी को क्लियर हुआ क्या? चलिए अब थर्ड प्रॉपर्टी में हम लोग मूव करते हैं। थर्ड पॉइंट आपको समझना है, थर्ड पॉइंट के लिए मैं नेक्स्ट स्लाइड कंसिडर करूं। देखो थर्ड पॉइंट है, मानकर चलिए मैं i cap dot J cap करता हूं। मानकर चलिए आई का डॉट अगर मैं जे कैप के साथ करता हूं, i cap j cap, i cap x j cap y, angle कितना हुआ भाई? एंगल कितना हुआ? एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो गए। क्या हो गए? परपेंडिकुलर हो गए। तो जब परपेंडिकुलर हुए तो ये it gives you zero, it gives you zero. ऐसे ही मैं अगर जे कैप क्या जे कैप और k cap, it gives you zero, it gives you zero. वहीं आप लोग k cap dot i cap, it gives you zero, it gives you zero, क्योंकि परपेंडिकुलर है। इसके साथ साथ एक चीज और याद रखिए, मानकर चलिए कि मैं आई के साथ आई कैप का माइनस जे के साथ कर दूं, माइनस जे, तो इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता, परपेंडिकुलर होंगे, zero. Same as it is मैं क्या करता हूं, आई का साथ जे के साथ, जे के साथ मानकर चलिए जे के साथ माइनस के कैप का मल्टीप्लाई करूं तो it gives you zero, dot product करने पर ये जीरो होगा। Same as it is k cap का डॉट अगर मैं माइनस आई के साथ करता हूं तो it gives you zero. क्या ये आपको जीरो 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 इस तरीके से मिलेगा, इसमें आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है बच्चे लोग।
नेक्स्ट अगला पॉइंट, अब मानकर चलिए कि मैं आई का डॉट आई के साथ करता हूं, किसके साथ करता हूं, आई का डॉट आई के साथ करता हूं, तो it gives you what, it gives you one, it gives you one. अब थोड़ा सा यहां पर आपको ये थोड़ा ब्लर हो रहा होगा कि ये सर ऐसा कैसे हो रहा है। अब देखो आई का मल्टीप्लाई जो आई का आई का डॉट जे के साथ करता हूं तो थोड़ा समझना बेटा, आई का डॉट जे के साथ में कर रहा हूं तो आई क्या है, आई का मैग्नीट्यूड क्या हो गया, आई के सामने मैग्नीट्यूड क्या हुआ वन, जे के सामने मैग्नीट्यूड क्या वन। अब दोनों के बीच का एंगल कितना है नाइंटी, और कॉस नाइंटी की वैल्यू क्या होती है जीरो, और इसकी वजह से ओवरऑल जीरो हो गया। समझे क्या? ऐसे ही I dot I के साथ अगर मैं करता हूं तो अब one multiplied by one and इन दोनों के देखो आई और दूसरा भी आई, दोनों का कर रहा हूं तो इसमें एंगल कितना हो गया जीरो, और कॉस जीरो की वैल्यू होती है one comma one sorry one multiply by one one, that gives you, it gives you one, it gives you one. क्या सभी को पॉइंट समझ में आया? तो आगे से आप लोग याद रखेंगे इन पॉइंट्स को। सीधा मैं यहां पर लिखूंगा क्या, what, it gives you one, it gives you one. ऐसे ही मैं जे का जे के साथ करता हूं तो it gives you one, K का मैं के के साथ करता हूं तो it gives you one, it gives you one. समझ में आया क्या? अब मानकर चलिए मैं इसके साथ आई कैप का मल्टीप्लाई माइनस आई कैप के साथ करता हूं, किसके साथ, माइनस के आई कैप के साथ करता हूं, तो it gives you one multiplied by one multi sorry सीधा लिखिए भाई। अब अब देखो यहां पर माइनस माइनस दिख रहा है, तो एक एक्स एक पॉजिटिव एक्सिस पे, एक नेगेटिव एक्स एक्सिस पे, तो दोनों वेक्टर एक दूसरे के अपोजिट हो गए। एंगल क्या हुआ बेटा दोनों के बीच में, दोनों के बीच में एंगल हुआ, देखो दोनों के बीच में एंगल कितना हुआ एक सौ अस्सी, और कॉस एक सौ अस्सी की वैल्यू माइनस वन होती है। तो मैं यहां पर एक डायरेक्टली यूज कर रहा हूं, it gives you minus one, it gives you minus one. इसी तरीके से जे कैप का डॉट माइनस के के कैप के साथ करूं तो it gives you one. Same as it is K के साथ मैं आई के साथ करूं तब भी ये आएगा। क्या समझ में आया सभी को? किसी को कोई कंफ्यूजन हो then you can ask, otherwise we will move on next point.
फोर की फोर प्रॉपर्टीज आप लोगों को समझ में आई। अगले पॉइंट की साइड मूव करेंगे और जिसमें अब कुछ नया सीखेंगे। व्हाट कि मानकर चलिए एक ए वेक्टर है और उसको कंपोनेंट्स के फॉर्म में कुछ इस तरीके से दे रखा है। This is the B vector. According to this आप लोगों से पूछा जाए कि ए डॉट बी वेक्टर करिए, तो आपके दिमाग में क्या आएगा, थोड़ा समझना बेटा कि ए का मल्टीप्लाई बी के साथ, अब आई कैप और आई कैप दोनों मिलकर वन हो गए, आई कैप और आई कैप मिलकर वन हो गए। देखो इसका मल्टीप्लाई मानकर चलिए, इसका मल्टीप्लाई पहले ये वाला पॉइंट लिया, इस वाले का, किसका, इस वाले का, अब इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ, तीनों के साथ होगा। पहले ए एक्स आई कैप का मल्टीप्लाई इसके साथ, इसके साथ और इसके साथ। ओके, अब ये क्या हो गया, वन हो गया। क्या हो गया भाई, वन हो गया। अब वन की जगह पर मैंने इनको उड़ा दिया, ये समझ लो बस, मैंने इनको कर दिया गायब। अब यहां लिख देता हूं सीधा सिंपल वन। क्या लिखता हूं, सिंपली मैं यहां लिख देता हूं वन, what one. अब ए एक्स आई कैप और बी वाई इसके साथ मानकर चलिए, A X B Y I cap और जे कैप। अब एक बात बताओ भाई, यहां पर आई कैप और J cap it gives you zero. अब आई कैप आई कैप और जे कैप दोनों का मल्टीप्लाई करने पर ये जीरो देगा, तो ओवरऑल जीरो। ऐसे ही आई का के के साथ करूंगा तो A X B X sorry A X B Z I cap K cap it gives you zero. क्या देगा, ये भी आपको जीरो देगा। इसलिए इन सारे टर्म्स को हम उड़ा देते हैं। अब इसका मतलब इसका इसका मल्टीप्लाई किसका, ए एक्स का मल्टीप्लाई इसका मल्टी देखो इसका मल्टीप्लाई मैंने इन तीनों के साथ किया तो केवल मुझे रिजल्ट मिला बी एक्स वाले के साथ में, बाकी सब जीरो हो गए। समझ गए या नहीं समझे? अगर मैं ऐसे ही ए ऑफ वाई जे के साथ करूंगा तो केवल रिजल्ट मिलेगा इसके साथ ये, और इन दोनों के साथ क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। सेम एज it is अगर मैं इसके लिए साथ करूंगा तब भी यही रिजल्ट मेरे को मिलेगा। तो फिर इतना सब कुछ घूमने की और घुमाने की जरूरत नहीं है। हम क्या लिखेंगे, this is the A by B Y, this is the A Z B Z. समझे क्या? किसी को समझ में नहीं आया हो तो पूछ लीजिए भाई। चलिए अगले पॉइंट की साइड मूव करते हैं। सभी को दिक्कत है, सॉरी पॉइंट नहीं, पहले एक दो क्वेश्चन इससे रिलेटेड कर लेते हैं। मानकर चलिए एक क्वेश्चन मैं आपको देता हूं, ए वेक्टर दे रखा है two i cap and two j cap according to this, ठीक है। अब वन मोर, एक और वेक्टर दे रखा है बी, थ्री आई माइनस लगा देते हैं इसमें, माइनस फोर जे एंड बस इतना ही दे रखा है। के वाला टर्म जो है वो बी में जीरो है, आप लिखना चाहो तो लिख भी सकते हो प्लस जीरो के, और नहीं दे रखा तब भी आप यही समझेंगे। मैं आपसे कहता हूं ए डॉट बी करना है, क्या करना है, ए डॉट बी करना है। तो आपने क्या करना है, टू का मल्टीप्लाई थ्री के साथ। अब कुछ बच्चों के दिमाग में sir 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 i cap भी लिख डालो। अरे बच्चों लोग बाय नहीं लिखना, आई आई और आई का मल्टीप्लाई होने के बाद क्या मिल गया आपको, वन मिल गया, बस खत्म, that is by. यहां पर टू का मल्टीप्लाई माइनस फोर के साथ, एंड वहीं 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 यहां पर भी क्या देखोगे, माइनस वन का मल्टीप्लाई जीरो के साथ। इतना सब कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, बट सिक्स माइनस का एट, it gives you minus का टू।
समझे क्या? अब देखो जो माइनस टू आपको वैल्यू मिल रही है, क्या मिल रही है? माइनस टू वैल्यू मिल रही है। तो ए डॉट बी का प्रोडक्ट जो है, ए डॉट बी जो है वो माइनस टू मिला। तो हमने अभी एक पीछे पॉइंट समझा था, वो क्या था कि ए डॉट बी करने पर जीरो से कम मिलेगा, ए डॉट बी मिलेगा तो एंगल नाइंटी से ज्यादा होगा, यानी कि ऑब्ट्यूज एंगल होगा। समझे क्या? यहां पर आप बता सकते हो कि माइनस टू आ रहा है, इसका मतलब यह है नाइंटी से ज्यादा एंगल है। कितना है? नाइंटी से ज्यादा एंगल है। समझ गए क्या? हाँ या ना? चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर मूव करते हैं। अगला एक और क्वेश्चन, वन मोर क्वेश्चन। देखो एक वेक्टर दे रखा है, यहां पर भी आपको ए डॉट बी निकालना है। जब आप लोग फाइंड करोगे ए डॉट बी तो आपने क्या करना है, two multiplied by one positive minus three multiplied by three positive one comma one multiplied by seven. It is two, it is minus this positive का सेवन और it gives you zero. अभी ए डॉट बी इसका रिजल्ट आप लोगों को क्या मिला भाई? जीरो। और जीरो पढ़ा था हमने कब? जीरो पढ़ा था हमने तब कि जब दो वेक्टर एक दूसरे पर परपेंडिकुलर होंगे तभी आप लोगों का ए डॉट बी जो है वो जीरो आएगा। यहां पर पॉइंट समझ में आया क्या? जब भी आप लोगों को A dot B product zero दे दिया जाए तो आपके दिमाग में एक ही पॉइंट आना चाहिए, व्हाट, कि दोनों वेक्टर परपेंडिकुलर है, दोनों वेक्टर परपेंडिकुलर है। समझे क्या? बोलो तो सारे बच्चे समझ गए?
क्या हमने लिखना है वो चीज भी थोड़ा समझ लीजिए। On the basis of this, मानकर चलिए कोई वेक्टर ए दे रखा है तो बी वेक्टर जो है वो इस पर परपेंडिकुलर होगा ही होगा। क्या होगा? बी वेक्टर इस पर परपेंडिकुलर होगा ही होगा। समझे क्या? चलिए वन मोर और भी कुछ क्वेश्चन करते हैं, एक दो क्वेश्चन और करते हैं। कोई एक वेक्टर दे रखा है टू टू this, अब मानकर चलिए ए डॉट बी ये गिवन है, then find करना है this A dot B find करना है। क्या करना है? ए डॉट बी फाइंड करना, ए डॉट बी फाइंड करना। चलो अब देखो आप कैसे लिखोगे, A dot B one multiplied by two plus three multiplied by two minus this, it gives you zero. It is given here zero. This is the two plus three five, uh, sorry, this is the six plus eight and uh, minus ka four of x, x equals to eight by four, x equals to two, x equals to two. समझ गए क्या? x equals to to. सभी को पॉइंट क्लियर है? चलिए इसके बाद अगले पॉइंट पर मूव करते हैं। सर एक और क्वेश्चन करते हैं इससे रिलेटेड, जो आपको आगे काफी चीजें हेल्प करेगा। मानकर चलिए कोई एक ए वेक्टर दे रखा है, इसमें a i cap plus a a a j cap. अब इसका आंसर मैं आपसे चाहता हूं सभी बच्चों से, three k cap a i cap. अब आपको गिवन है if then find what the find a dot b। आप सभी के पास एक मिनट का समय है, क्वेश्चन को सॉल्व करिए, आंसर मेरे को सेंड करिए, आफ्टर that मैं सॉल्व कराऊंगा इसको। अब देखो क्या करोगे, a multiplied by a plus a multiplied by minus two plus three comma minus one, it is a square minus का टू ए माइनस का थ्री और it given here zero. अभी आपको विजुअलाइज हो रहा होगा क्या हम इसको क्वाड्रेटिक से सॉल्व कर सकते हैं? हाँ सर, क्वाड्रेटिक से कर सकते हैं। A square Then एक तो पॉजिटिव का थ्री माइनस वन। ठीक है, समझ में आया सभी को, क्लियर हुआ है क्या? चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट इसी में हेडिंग डालेंगे, application application of dot product, application of dot product. तो सबसे पहला एप्लीकेशन लिखेंगे to find angle between between two vector. दो वेक्टर के बीच में आपको अगर एंगल फाइंड करना हो तब कैसे करो, तो आपको डॉट प्रोडक्ट जो है वो हेल्प करता है। इस पॉइंट को समझने के लिए हम एक क्वेश्चन करें और उसी से ये पॉइंट समझ में आएगा। व्हाट, कैसे, मानकर चलिए कोई भी एक तो दे रखा है this a vector दे रखा है टू, बी वेक्टर दे रखा है this. अब आपसे पूछा जा रहा है find the angle between this A B cos theta. कैसे कैलकुलेट करोगे वो पॉइंट को समझना है बस। अब देखो cos theta, इसको आप ए बी लिख सकते हैं। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा सर ए से ए कैंसिल, बी से बी कैंसिल, तो भाई इतना दिमाग मत लगाइएगा क्योंकि ऊपर वाले वेक्टर है और नीचे वाला मैग्नीट्यूड है ओनली। तो इसको सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा, ए डॉट बी निकालना होगा। सबसे पहले क्या निकालना होगा, ए डॉट बी निकालना होगा। तो ए डॉट बी कैसे निकालोगे, two multiplied by six plus two multiplied by three plus minus one minus two this. समझे क्या? It is twelve, it is six, it is two. कितना आ गया, ट्वेंटी। कोई दिमाग मत लगा लेना सब माइनस माइनस जुड़ के तीन हो गए और माइनस लगा दिया, माइनस माइनस का मल्टीप्लाई है, वो मल्टीप्लाई प्लस हो जाता है, ठीक है। चलिए अब ए क्या है, आप यहां से उठा के ए मत रख देना। अब आपको क्या करना पड़ेगा, समझ लेना एक बार में, ध्यान से सुन लेना भाई। इसी को तो हम लोग ए बोलते हैं, और ए कैसे निकलेगा, it is to का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, वन का square, it gives you nine और दिस. अब बी का मैग्नीट्यूड बी It is six का स्क्वायर, it is three का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थर्टी सिक्स और it is nine thirty six और nine forty five, forty nine और फोर्टी फोर, फोर देखो लिख लेते हैं thirty six, nine plus four it is forty nine and it is seven. अब जो पॉइंट्स आपने निकाल लिए इनको सीधा कॉस थीटा। अब ए डॉट बी की वैल्यू क्या है, twenty, it is twenty. A कितना है थ्री, बी कितना है सेवन। अब ये डॉट का मीनिंग कुछ और नहीं है, ये सिंपल प्रोडक्ट है, मतलब सिंपल मल्टीप्लाई है, थ्री मल्टीप्लाई सेवन, ठीक है। तो कॉस थीटा इक्वल्स टू कितना आया भाई, ट्वेंटी बाई ट्वेंटी वन। और बेटरली इसको लिखना चाहते हो तो theta equals to cos inverse twenty by twenty one, ठीक है। I hope आप लोगों को ये चीज समझ में आई होगी। अभी आप लोग एक क्वेश्चन मैं आप लोगों को देकर जाऊंगा और उस क्वेश्चन को करना है, बाकी फिर अगले सेशन में आप लोगों को पढ़ना। Three i minus four j, three i minus four j two two. चलिए तो मिलेंगे आप लोगों के साथ अगली क्लास में। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, good bye, take care all. सभी लोग अपना ख्याल रखिए। अभी तक जितना पढ़ाया वो सारी चीज़ों को रिवाइज कर लीजिए, क्योंकि हम लोग काइनेमेटिक्स एक सेशन के बाद स्टार्ट करने वाले हैं। काइनेमेटिक्स जब से मैं पढ़ाऊंगा उसमें सेशन की ड्यूरेशन में बढ़ा दूंगा। अभी आप लोगों की जो क्लास होती है one hour fifty minute fifteen minute की होती है। नेक्स्ट जब काइनेमेटिक हम लोग स्टार्ट करेंगे तो वो सेशन आप लोगों के लिए at least one hour thirty minute का तो होगा ही, और हो सकता है कि वो टू आवर्स पर भी जाए। तो आप लोग अपने आप को प्रिपेयर करके बैठिए, क्योंकि मैं लेक्चर ड्यूरेशन आप बढ़ाने वाला हूं काइनेमेटिक्स से। तो आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा जो चीजें आप लोगों को अभी तक सिखाई हैं उनको प्रैक्टिस करिए, रिवाइज करिए, क्योंकि वहां आप लोगों का फ्लो तेज चलेगा। अभी के लिए इतना ही, thank you.